नमस्कार मित्रों, Desire point चैनल के एक नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम class 12th english के फिफ्थ चैप्टर का अध्ययन कर रहे हैं जिसका नाम है indigo. पिछले वीडियो लेक्चर में हमने यहाँ तक अध्ययन कर लिया था। इसके टोटल दो पार्ट बन चुके हैं और ये इसका तीसरा पार्ट है। चैप्टर इतना ज़्यादा पेचीदा हो गया और सब कुछ समझाने के लिए मुझे तीसरा पार्ट भी इसका बनाना पड़ रहा है। तो ये तीसरा पार्ट है और इसके पहले दो पार्ट देखने के लिए आप या तो हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, वहाँ से आप इसका पहला और दूसरा पार्ट देख सकते हैं, या फिर आप यूट्यूब पर डायरेक्ट सर्च कर लीजिए indigo और उसके आगे जोड़ दीजिए Desire point. कोई भी चैप्टर आपको हमारे चैनल से पढ़ना है तो बस उस चैप्टर का नाम लिखिए और उसके आगे Desire point जोड़ करके सर्च कर लीजिए तो आपको हमारे चैनल से वो लेक्चर मिल जाएगा। चलिए इसके आगे चलते हैं। कहते हैं कि इन जून, जून में गांधी वाज समोन्ड, गांधी को बुलाया गया, to sir Edward Gait, Edward Gait sir Edward Gait के पास। ठीक है, एडवर्ड गेट एक नाम है एक व्यक्ति का, the lieutenant governor, जो कि लेफ्टिनेंट गवर्नर था। यानी इसको ऐसे पढ़ा जाएगा कि इन जून, जून में गांधी जी को लेफ्टिनेंट गवर्नर, या फिर इंग्लिश में इसको पढ़ते हैं लेफ्टिनेंट और हिंदी में इसको पढ़ते हैं लेफ्टिनेंट। ठीक है, तो lieutenant governor sir Edward Gait के पास बुलाया गया। क्लियर है कि जून में गांधी जी को lieutenant governor sir Edward Gait के पास बुलाया गया। Before he went, before he went यानी जाने से पहले, ही मतलब वहाँ, वेंट मतलब गए, बिफोर मतलब पहले, यानी जाने से पहले। तो जाने से पहले ही मेट वो मिले leading associates, leading associates and again laid detail plans. यानी ये हो जाएगा कि बिफोर ही वेंट यानी जाने से पहले ही मेट लीडिंग एसोसिएट्स, तो वो मेट मतलब मिलना, लीडिंग एसोसिएट्स मतलब होता है प्रमुख सहयोगी। ठीक है, तो लीडिंग, लीडिंग एसोसिएट्स मतलब उनके प्रमुख सहयोगी। तो जाने से पहले वो अपने प्रमुख सहयोगियों से मिले, एंड अगेन और एक बार फिर से laid detailed plan. Laid detailed plan का मतलब हो जाएगा कि जो प्लान मतलब होता है योजना, डिटेल मतलब पूरे विस्तार से, लेड मतलब लेड डिटेल प्लान यानी पूरे विस्तार से योजना बनाई। ठीक है, यानी एक विस्तृत योजना तैयार की for civil disobedience. Civil disobedience का मतलब होता है सविनय अवज्ञा की। If he should not return, if he यदि वह शुड नॉट रिटर्न वापस नहीं लौट पाते हैं, अर्थात उनको बुलाया गया तो गांधी जी ने सोचा कहीं ऐसा ना हो कि उठा के जेल में बंद कर दे।
तो उन्होंने अपनी एक योजना बना ली कि अगर मुझे जेल में बंद कर दिया गया गांधी जी को, तो आप लोग सविनय अवज्ञा शुरू कर देना, अपना काम शुरू कर देना। वो पूरी योजना बना ली उन्होंने, ठीक है। तो आसान शब्दों में इसको कैसे पढ़ेंगे, थोड़ा सा बड़ा हो गया। तो इन जून, जून में Gandhi was summoned to Sir Edward Gait the lieutenant governor. तो गांधी जी को lieutenant governor sir Edward Gait के पास बुलाया गया। बिफोर ही वेंट, जाने से पहले वो अपने लीडिंग एसोसिएट्स से मिले, यानी अपने प्रमुख सहयोगियों से मिले। If he should not return, और ना लौट पाने की स्थिति में, अर्थात कहीं ऐसा हुआ कि वो लौट ना पाए, तो उन्होंने एक बार फिर से पूरे विस्तार से योजना तैयार की फॉर सिविल डिसओबीडियंस, सविनय अवज्ञा की। या फिर इसको ऐसे पढ़ सकते हो कि उन्होंने सविनय अवज्ञा की विस्तृत योजना तैयार की। क्लियर है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। यहाँ पे पहले इसको पढ़ा हमने कि बिफोर ही वेंट, जाने से पहले, ही मेट लीडिंग एसोसिएट्स, वो लीडिंग एसोसिएट से मिले, यानी जाने से पहले गांधी जी अपने प्रमुख सहयोगियों से मिले। एंड अगेन, और एक बार फिर से, लेड डिटेल प्लान, उन्होंने विस्तृत योजना तैयार की for civil disobedience. Civil disobedience यानी सविनय अवज्ञा की, if he should not return, ना लौट पाने की स्थिति में। पहला तरीका। दूसरा तरीका आप इसको ऐसे पढ़ सकते हो कि जाने से पहले वो, अ, अपने लीडिंग एसोसिएट्स से मिले, अपने प्रमुख सहयोगियों से मिले, और ना लौट पाने की स्थिति में उन्होंने सिविल डिसओबीडियंस, सविनय अवज्ञा की विस्तृत योजना तैयार की। Gandhi had four protected interviews, तो गांधी जी हैड फोर, चार बार प्रोटेक्टेड इंटरव्यूज मिले, यानी चार बार मिले with the lieutenant governor, lieutenant governor से। तो फोर प्रोटेक्टेड इंटरव्यूज क्या मतलब, यहाँ पे इंटरव्यू में क्या होता है, जब आप किसी से मिलते हैं तो वो आपसे प्रश्न पूछते हैं, सवाल जवाब करते हैं, तो एक तरह से मिलना ही, ठीक है। तो गांधी जी चार बार मिले, फोर प्रोटेक्टेड इंटरव्यूज यानी गांधी जी चार बार मिले with the lieutenant governor, lieutenant governor से। तो गांधी जी लेफ्टिनेंट गवर्नर से चार बार मिले, हु, और उसने एज अ रिजल्ट, परिणाम स्वरूप, और इसके परिणाम स्वरूप उसने, हु लिखा है ना, हु किसके लिए लगा है, लेफ्टिनेंट गवर्नर के लिए। तो एज अ रिजल्ट, इसके परिणाम स्वरूप उसने अपॉइंटेड, गठित कर दिया, एन एक ऑफिशियल कमीशन, एक अधिकारी आयोग, ठीक है, या फिर आधिकारिक आयोग भी बोल सकते हैं। तो एन ऑफिशियल कमीशन, एक आधिकारिक आयोग गठित कर दिया ऑफ इंक्वायरी, पता लगाने के लिए, इनटू the indigo, indigo मतलब नील, वही हम indigo को indigo ही पढ़ेंगे ताकि डाउट ना हो।
लगातार सात महीनों तक रिमेन्ड रहे। एंड then और उसके बाद again for several shorter visit, again और उसके बाद फॉर सेवरल कई बार शॉर्टर थोड़े थोड़े समय पर विजिट आते जाते रहे। ठीक है, कहने का मतलब है थोड़े थोड़े समय के लिए वो वहाँ पर जाते थे, यानी सात माह तक तक तो वो लगातार वहाँ पर रहे, लेकिन फिर उनको दूसरे काम भी करने थे, तो वो वहाँ पर जाते और फिर थोड़े समय के बाद कहीं और दूसरी भ्रमण पर निकल जाते और फिर से चंपारण लौट जाते। तो कहने का मतलब यहाँ पे सीधा सीधा कह रहे हैं स्पष्ट रूप से कि गांधी जी चंपारण में लगातार सात महीनों तक रहे और फिर उसके बाद वो थोड़े थोड़े समय पर, ठीक है, जाते रहे या फिर थोड़े थोड़े समय के लिए जाते रहे। ठीक है, यानी फिर लगातार नहीं रुकते थे, जाते थे, एक दो दिन रहते थे, फिर वापस लौट आते थे। तो the visit undertaken, पहले ये लाइन समझ लीजिए, फिर इसके बाद कहना है कि गांधी चंपारण में लगातार सात महीनों तक रहे और फिर उसके बाद वो थोड़े थोड़े समय के लिए जाते रहे। ठीक है, अब अगली लाइन ध्यान से समझना। The visit मतलब होता है यहाँ पे यात्रा, तो ये यात्रा अंडरटेकिंग कैजुअली, तो ये एक आकस्मिक, अंडरटेकिंग कैजुअली मतलब आकस्मिक यात्रा। ठीक है, तो यह आकस्मिक यात्रा ऑन the इंटरटी, इंटरनिटी, इंटरनिटी का मतलब होता है यहाँ पे रिक्वेस्ट यानी प्रार्थना। तो ऑफ एन अनलेटर्ड, अनलेटर्ड मतलब अशिक्षित या अनपढ़, पीजेंट मतलब किसान, तो एक अशिक्षित पीजेंट किसान, तो एक अशिक्षित या फिर एक अनपढ़ किसान की प्रार्थना पर की गई यह आकस्मिक यात्रा, विजिट मतलब यहाँ पे यात्रा से है, अंडरटेकिंग कैजुअली मतलब एक आकस्मिक यात्रा थी। ठीक है, तो यहाँ पे सीधे सीधे the visit undertaking casually इसका मतलब हो जाएगा आकस्मिक यात्रा। ऑफ the इंटरटी, इंटरटी का मतलब होता है रिक्वेस्ट यानी कि प्रार्थना, ऑफ एन अनलेटर्ड यानी अनपढ़, एन मतलब एक, अनपढ़, पीजेंट मतलब किसान, तो एक अनपढ़ किसान की प्रार्थना पर की गई यह आकस्मिक यात्रा इन the expectation, जिसकी आशा ये थी, एक्सपेक्टेशन मतलब आशा, उम्मीद, तो एक्सपेक्टेशन जिसकी यह आशा थी या फिर ये संभावना थी कि दैट की it would last, ये चलेगी अ फ्यू डेज कुछ दिनों तक, जिसके कुछ दिनों तक ही चलने की आशा थी या फिर जिसके कुछ दिनों तक ही चलने की संभावना थी, ऑक्यूपाइड इसने ले लिया था ऑलमोस्ट अ ईयर लगभग एक साल ऑफ गांधी's लाइफ, गांधी जी के जीवन का, इसने गांधी जी के जीवन का लगभग एक साल ले लिया था। चलो फिर से, कि एक अनपढ़ किसान की प्रार्थना पर की गई यह आकस्मिक यात्रा, जिसके केवल कुछ दिनों तक ही चलने की आशा थी, इसने गांधी जी, इसने गांधी जी के जीवन का लगभग एक वर्ष ले लिया था। The official inquiry assembled a crushing mountain of evidence. तो the official inquiry, उस आधिकारिक जांच ने, assembled a crushing mountain of evidence, यानी एविडेंस मतलब सबूत, क्रशिंग माउंटेन मतलब यहाँ पे कि सबूतों का ढेर, असेंबल्ड मतलब इकट्ठा कर लिया था। तो assembled a crushing mountain of evidence, सबूतों का ढेर इकट्ठा कर लिया था। तो उस आधिकारिक जांच ने सबूतों का ढेर इकट्ठा कर लिया था, अगेंस्ट मतलब विरुद्ध, the big planters, big planters मतलब बड़े जमींदारों के खिलाफ। तो उस आधिकारिक जांच ने बड़े जमींदारों के खिलाफ सबूतों का ढेर इकट्ठा कर लिया था। एंड when, और जब, दे, दे लगा है सरकारी अधिकारियों के लिए, तो और जब उन्होंने शॉ देखा, दिस इसे, और जब उन्होंने इसे देखा, दे एग्रीड, तो वो सहमत हो गए, इन प्रिंसिपल सिद्धांततः, प्रिंसिपल मतलब सिद्धांततः, सैद्धांतिक रूप से, या यानी अब पैसे दे दो नहीं तो अब जाना पड़ेगा, नप जाएंगे, तो वही चीज़। तो और जब उन्होंने इसे देखा तो वो सिद्धांततः सहमत हो गए टू मेक रिफंड, वापस करने के लिए, पैसे वापस करने के लिए, टू the peasants, किसानों के, तो किसानों के पैसे वापस करने के लिए वो सहमत हो गए। तो आधिकारिक जांच ने बड़े जमींदारों के खिलाफ सबूतों का ढेर इकट्ठा कर लिया था और जब उन्होंने इसे देखा तो वो सिद्धांततः किसानों के पैसे वापस करने के लिए तैयार हो गए। बट how much, लेकिन कितना, मस्ट we पे, हमें पे करना होगा, हमें चुकाना होगा, लेकिन हमें कितना चुकाना होगा। They asked Gandhi, उन्होंने गांधी जी से पूछा। They thought, उन्होंने सोचा, यानी उन सरकारी अधिकारियों ने सोचा कि he would demand, वो डिमांड करेंगे, वो मांगेंगे रीपेमेंट, वो पैसा, इन फुल ऑफ मनी, वो सारा पैसा रीपेमेंट यानी वो सारा पैसा वापस मांगेंगे।
तो they thought, उन्होंने सोचा कि ही वो डिमांड, वो मांगेंगे। रीपेमेंट, रीपेमेंट मतलब होता है पैसा वापस करना। इन फुल ऑफ मनी, सारे का सारा, फुल ऑफ मनी यानी सारे का सारा, तो फुल ऑफ द मनी, तो वो सारा पैसा वह वापस मांगेंगे। विच जिसे दे उन्होंने हैड इलीगली गैर कानूनी रूप से एंड डिसीटफुली और धोखे से एक्सॉर्टेड ऐंठा है या वसूला है फ्रॉम द शेयर क्रॉपर्स बटाईदारों से। तो उन्होंने, अब दे देखिए समझिए यहाँ पे कौन सा वर्ड किस लिए यूज हुआ है, दे लगा है सरकारी अधिकारियों के लिए। तो they thought, तो सरकारी अधिकारियों ने सोचा कि ही, कि गांधी जी वुड डिमांड रीपेमेंट, वो पैसे वापस मांगेंगे, in full of the money, वो सारा का सारा पैसा वापस मांगेंगे। विच जो पैसा दे उन सरकारी अधिकारियों ने हैड इलीगली गैर कानूनी रूप से और धोखे से बटाईदारों से ऐंठा था या बटाईदारों से वसूला था। क्लियर है? तो अब इसको किताब की भाषा में पढ़ लेते हैं कि उन्होंने सोचा, यानी सरकारी अधिकारियों ने सोचा कि गांधी जी वो सारा पैसा वापस मांगेंगे जो उन सरकारी अधिकारियों ने किसानों से या बटाईदारों से गैर कानूनी रूप से और धोखे से ऐंठा था। ठीक है, तो गांधी जी कहीं नहीं लिखा और ना ही कहीं पे लिखा है सरकारी अधिकारी, लेकिन मैंने आपको बता दिया कि दे लगा है सरकारी अधिकारियों के लिए और ही लगा है गांधी जी के लिए। ही आस्क्ड, उन्होंने मांगा, ही लगा है गांधी जी के लिए, तो गांधी जी ने मांगा ओनली केवल फिफ्टी परसेंट, पचास प्रतिशत, तो गांधी जी ने केवल पचास प्रतिशत मांगा। देयर वहाँ पर ही गांधी जी सीम्ड प्रतीत हुए एडमेंट, एडमेंट का मतलब होता है जिद्दी या फिर आप हठी भी कह सकते हैं, तो हम यहाँ पे सीधा सीधा जिद्दी बोलेंगे। तो वहाँ पर गांधी जी जिद्दी प्रतीत हुए। राइट्स लिखते हैं रेवरेंड जे जेड हुज, राइट्स लिखते हैं, रेवरेंड मतलब होता है आदरणीय, J Z Hughes, J Z Hughes एक नाम है, ठीक है, तो जे जेड हुज, तो आदरणीय जे जेड, जे जेड हुज लिखते हैं अ ब्रिटिश मिशनरी, जो कि एक अंग्रेज मिशनरी थे, एक अंग्रेज कमिश्नर थे, तो एक अंग्रेज कमिश्नर आदरणीय जे जेड हुज लिखते हैं इन चंपारण, जिन्होंने चंपारण की हु यानी जिन्होंने चंपारण की ऑब्जर्व्ड द एंटायर एपिसोड, पूरी घटना को एट क्लोज रेंज नज़दीक से ऑब्जर्व किया था, देखा था। तो एक ब्रिटिश यानी अंग्रेज कमिश-, कमिश्नर आदरणीय जे जेड हुज लिखते हैं, जिन्होंने चंपारण की पूरी घटना को पास से या नज़दीक से देखा था। तो वो क्या लिखते हैं कि वहाँ पर गांधी जी जिद्दी प्रतीत हुए। नहीं जुड़ रहा तो इसको ऐसे जोड़ो कि एक ब्रिटिश कमिश्नर या फिर एक अंग्रेज कमिश्नर आदरणीय जे जुड हुज, जिन्होंने चंपारण की पूरी घटना को नज़दीक से देखा था, क्लोज रेंज नज़दीक से देखा था, इंटायर एपिसोड पूरी घटना को, तो जिन्होंने चंपारण की पूरी घटना को नज़दीक से देखा था, लिखते हैं कि वहाँ पर गांधी जी जिद्दी प्रतीत हुए। अब गांधी जी ने पचास परसेंट मांगा है, तो जैसे कोई सामान होता है उसको खरीदने के लिए, जैसे हम कहते हैं भैया इसका सौ रुपये चाहिए, तो सामने वाला कहता है नहीं नहीं सौ नहीं देंगे, अस्सी देंगे, बीस देंगे, पच्चीस देंगे। तो वही चीज़ अब यहाँ पे थिंकिंग प्रॉबेबली, शायद ये सोचकर दैट की ही Gandhi ji would not give way, नहीं मानेंगे, शायद ये सोचकर कि गांधी जी नहीं मानेंगे, द रिप्रेजेंटेटिव, रिप्रेजेंटेटिव मतलब प्रतिनिधि, ऑफ the planters यानी ज़मींदारों के, तो ज़मींदारों के प्रतिनिधि ने ऑफर्ड प्रस्ताव रखा, टू रिफंड वापस करने का या फिर लौटाने का, to the extent of twenty five percent, percent मात्र पच्चीस परसेंट या फिर पच्चीस परसेंट तक लौटाने का प्रस्ताव रखा। तो the extent of पच्चीस, ट्वेंटी फाइव परसेंट, इसका मतलब हो जाएगा पच्चीस प्रतिशत लौटाने या वापस करने का प्रस्ताव रखा। तो शायद ये सोचकर कि गांधी जी नहीं मानेंगे, जमींदारों के प्रतिनिधि ने पच्चीस प्रतिशत तक वापस करने का प्रस्ताव रखा। And to his amazement, and to his और उसके अमेजमेंट आश्चर्य का ठिकाना ना रहा या फिर उसके आश्चर्य की कोई सीमा ना रही। मिस्टर गांधी, जब श्रीमान गांधी ने टुक हिम उसे पकड़ लिया, एट his word उसके शब्दों को, यानी जब श्रीमान गांधी गांधी जी ने उसके शब्दों को पकड़ लिया, टुक हिम उसे पकड़ लिया, एट his word उसके शब्दों से, अर्थात जब गांधी जी ने उसके शब्दों को पकड़ लिया, अर्थात यहाँ पे ये कह रहे हैं कि गांधी जी उसकी बात से सहमत हो गए या फिर गांधी जी ने उसकी बात मान ली। और उसके आश्चर्य का ठिकाना ना रहा जब श्रीमान गांधी जी ने उसकी बात को मान लिया या फिर उसके शब्दों को पकड़ लिया। ठीक है, तो यहाँ पे सीधा सीधा लिखा यही गया है कि गांधी जी ने उसके शब्दों को पकड़ लिया, जिसका तात्पर्य यह है कि गांधी जी ने उसकी बात मान ली। दस और इस प्रकार ब्रेकिंग समाप्त कर दिया द डेडलॉक गतिरोध को, और इस प्रकार गतिरोध को समाप्त कर दिया। अब ये गतिरोध क्या है? जैसे आप कोई सामान खरीदने जाते हैं तो आप कहते हैं ना कि ये सौ, दुकानदार बोलता है कि ये सौ रुपये का है, तो आप बोलते हैं नहीं नहीं पचास देंगे। दुकानदार बोलता है अच्छा चलिए पचहत्तर दे दीजिए, नहीं नहीं हम तो साठ देंगे ज़्यादा से ज़्यादा। दुकानदार बोलता है चलो सत्तर दे दीजिए, आप बोलते हो नहीं सत्तर तो नहीं देंगे, साठ से ज़्यादा है नहीं। तो ये होता है गतिरोध, जिसमें आप मोल भाव करते रहते हो। तो ये चीज़ उन्होंने समाप्त कर दी, यानी वो मान गए कि चलो पच्चीस परसेंट ही आ रहा है, यही ठीक है, चलो बात ख़त्म करो यहीं पे। This settlement, यह समझौता, वाज अडॉप्टेड, स्वीकार कर लिया गया, अनिमोजली, निर्विरोध, बाय the commission, आयोग के द्वारा। तो आयोग ने इस समझौते को निर्विरोध स्वीकार कर लिया। गांधी एक्सप्लेन्ड, गांधी जी ने समझाया, दैट की the amount of the refund, वापसी की रकम, रिफंड अमाउंट, वापसी की रकम यानी जो पैसे वापस मिल रहे हैं, तो वापसी की रकम वाज लेस इम्पॉर्टेंट, कम महत्वपूर्ण है, then the fact, इस बात की तुलना में, दैट की लैंडलॉर्ड्स, जमींदार, हैड बीन ऑब्लाइज्ड, मजबूर हो गए, टू सरेंडर, लौटाने के लिए, पार्ट ऑफ द मनी, पैसे का कुछ हिस्सा, part of the money, part मतलब हिस्सा, तो पार्ट ऑफ द मनी पैसे का कुछ हिस्सा, एंड विथ it, और इसके साथ ही पार्ट ऑफ their Prestige, अपनी प्रतिष्ठा, प्रेस्टीज मतलब अपनी प्रतिष्ठा, देयर प्रेस्टीज यानी अपनी प्रतिष्ठा का कुछ हिस्सा। यानी कहने का मतलब है कि जब अब तक लोग डर रहे थे ज़मींदारों से, लेकिन जब ज़मींदार लोग मजबूर हो गए उनके पैसों को लौटाने के लिए, तो उनमें भी थोड़ा सा जोर आ गया कि चलिए हमारी बात तो मानी जा रही है, अब अगर इन्होंने हमारे साथ अन्याय किया तो हम फिर से इनके खिलाफ मुकदमा कर देंगे। यानी किसानों में भी थोड़ा सा जोर आ गया, तो उनकी प्रतिष्ठा भी कम हो गई। ठीक है, तो यह सेटलमेंट, यह समझौता कमीशन या फिर आयोग के द्वारा निर्विरोध स्वीकार कर लिया गया। और गांधी जी ने समझाया कि वापसी की रकम कम महत्वपूर्ण है, लेस इम्पॉर्टेंट, वापसी की रकम कम महत्वपूर्ण है इस बात की तुलना में दैट की जमींदार लोग हैड बीन ऑब्लाइज्ड, मजबूर हो गए, कि जमींदार लोग मजबूर हो गए to return some, to surrender, लौटाने के लिए पार्ट ऑफ द मनी, पैसे का कुछ भाग, तो पैसे का कुछ भाग लौटाने के लिए मजबूर हो गए, और भी थी और इसके साथ ही अपनी प्रतिष्ठा का कुछ भाग भी देने के लिए वो मजबूर हो गए। अब अगर ये वाली लाइन कम समझ में आई हो तो आगे की लाइन से आप इसको अच्छी तरह से समझ जाएंगे। तो देयरफॉर, इसीलिए, एज फार एज, जब तक या फिर जहाँ तक, पीजेंट्स वाज कंसर्न्ड, पीजेंट किसानों की बात है, यानी कंसर्न मतलब चिंता करना एक तरह से, जहाँ तक किसानों की बात है, तो इसीलिए जहाँ तक किसानों की बात है, पीजेंट्स वर कंसर्न मतलब जहाँ तक किसानों की बात है, द प्लांटर्स, प्लांटर्स यानी ज़मींदारों ने हैड बिहेव्ड व्यवहार किया, as lord above the law, व्यवहार किया किसानों के साथ। यानी यहाँ पे लिखा नहीं गया है लेकिन हमको पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा कि ज़मींदारों ने उनके साथ ऐसा व्यवहार किया मानो वो लॉ कानून से भी ऊपर हो। लॉर्ड अबव द लॉ यानी कानून से भी ऊपर हो। तो ज़मीन, यहाँ पर फिर से पढ़ लीजिए कि इसीलिए जहाँ तक किसानों की बात है, जहाँ तक किसानों की बात है, ज़मींदारों ने उनके साथ ऐसा व्यवहार किया मानो वो कानून से भी ऊपर हो। यानी अब उनसे प्रॉब्लम हो गई थी ना ज़मींदारों को, अगर वो लोग केस वगैरह कर देते या फिर आयोग के सामने बोल देते थे कि बोल, बोल देते कि इन्होंने हमको सताया है या फिर जब ज़बरदस्ती हमसे पैसे वसूले हैं, तो उन ज़मींदारों को प्रॉब्लम हो जाती। इसीलिए उन ज़मींदारों ने उन किसानों के साथ ऐसा व्यवहार किया जैसे वो स्वयं भगवान होके आ गए हैं। यानी कहने का मतलब वो लोग कानून से भी ऊपर हैं। और इसीलिए देयरफॉर इसीलिए जहाँ तक किसानों की बात है, ज़मींदारों ने उनके साथ ऐसा व्यवहार किया मानो वो लोग कानून से भी ऊपर हों। नाउ अब द पीजेंट्स किसानों ने शॉ देख लिया था दैट की ही हैड राइट्स, राइट्स मतलब अधिकार, कि उनके पास अधिकार थे, एंड डिफेंडर, डिफेंडर मतलब रक्षक, और रक्षक थे। अब किसानों ने देख लिया था कि उनके पास अधिकार थे और रक्षक थे। ही लर्नड करेज, और उन्होंने करेज साहस करना सीख लिया था। Events justified Gandhi's position, events घटनाओं ने जस्टिफाइज सही सिद्ध किया गांधी's पोजीशन गांधी जी की स्थिति को, पोजीशन मतलब स्थिति, तो घटनाओं ने गांधी जी की स्थिति को सही सिद्ध किया। With in a few years, ये क्लियर हो गया ना कि घटनाओं ने गांधी जी की स्थिति को सही सिद्ध किया। With in a few years कुछ ही वर्षों में या कुछ ही सालों में द ब्रिटिश अंग्रेज प्लांटर्स जागीरदारों ने, तो कुछ ही सालों में अंग्रेज जागीरदारों ने अबॉन्डेंड छोड़ दिया देयर अपने स्टेट्स जागीरों को। तो कुछ ही सालों में अंग्रेज जागीरदारों ने अपनी जागीरें छोड़ दी, विच जिन्हें रिवर्टेड वापस दे दिया गया टू द पीजेंट्स किसानों को, जिन्हें किसानों को वापस दे दिया गया। indigo share cropping disappeared, indigo की शेयर क्रॉपिंग बटईदारी डिसअपियर्ड समाप्त हो गई।
तो घटनाओं ने गांधी जी की स्थिति को सही सिद्ध किया। कुछ ही सालों में अंग्रेज जागीरदारों ने अपनी जागीरें छोड़ दी, जिन्हें किसानों को वापस कर दिया गया। indigo की बटईदारी समाप्त हो गई। चलिए आगे देखते हैं कि गांधी नेवर कंटेंटेड हिमसेल्फ। देखिए ध्यान से समझिएगा, आज सर में बहुत दर्द है लेकिन फिर भी पढ़ा रहा हूँ, तो रोज़ की अपेक्षा आज बहुत स्लो पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। पढ़ाना भी ज़रूरी है क्योंकि बोर्ड एग्ज़ाम्स पास हैं और मुझे नवंबर से क्वेश्चन आंसर की सीरीज़ स्टार्ट करनी है। ध्यान दीजिएगा बोर्ड एग्ज़ाम के लिए एक चीज़ कि हो सके, जितना हो सके आपके अध्यापक ने जो क्वेश्चन आंसर लिखाया है वही याद कीजिएगा, सेंट्रल आइडिया वही याद कीजिएगा जो आपके अध्यापक ने लिखाया है। बोर्ड एग्ज़ाम में पूछे गए जो क्वेश्चंस है वही सॉल्व कीजिए जो आपके अध्यापक ने कराए हैं। किसी भी गाइड या विद्या का जितना हो सके उतना कम सहारा लीजिएगा, क्योंकि जब आप किसी गाइड से पढ़कर जाते हो ना, तो बोर्ड एग्ज़ाम में जो कॉपी चेक करने बैठा होता है बंदा, उसको पता होता है कि ये लड़का रट कर आया है। और जब आप अपने टीचर के लिखाए शब्दों का प्रयोग करते हैं, सेंटेंसेस का प्रयोग करते हैं, तो वो उसको लगता है कि इस बच्चे ने खुद से बना के लिखा है, ठीक है। तो वहाँ पर जब आप अध्यापक को इस बात से इम्प्रेस कर देते हैं, यानी कॉपी चेक करने वाले को इस बात से इम्प्रेस कर देते हैं कि आपने खुद लिखा है, तो वो आपको ज़्यादा अंक देता है। और अगर उसको ये एहसास हो गया कि आप रट्टा मार कर आए हैं, तो वो आपको ज़्यादा अंक नहीं देगा। देखिए ध्यान दीजिएगा कि अगर आपने अपने अध्यापक के द्वारा लिखाया गया क्वेश्चन आंसर का पूरा नोट्स तैयार किया है तो वहाँ से याद कीजिए, या फिर मैं स्टार्ट करने वाला हूँ, आपको पीडीएफ मिलेगा सभी क्वेश्चन आंसर के लिए, सेंट्रल आइडिया के लिए, पैसेजेस के लिए, सब कुछ आपको पीडीएफ मिलेगा और सभी वीडियो लेक्चर भी अपलोड होंगे, क्वेश्चन आंसर की पूरी सीरीज आएगी, ठीक है। तो आप लोग यहाँ चैनल से भी ले सकते हैं पीडीएफ, या फिर आप अपने अध्यापक के द्वारा लिखाए गए क्वेश्चन आंसर याद कर सकते हैं, ठीक है। ध्यान दीजिएगा इस चीज़ के लिए, जितना हो सके गाइड या विद्या पर कम से कम डिपेंड होना है, ये आपका काम है, ठीक है। तो आगे चलते हैं, कहते हैं गांधी नेवर कंटेंटेड, गांधी जी कभी भी संतुष्ट नहीं होते थे। कंटेंटेड हिमसेल्फ यानी गांधी जी कभी भी संतुष्ट नहीं होते थे विथ लार्ज, बड़े पॉलिटिकल, राजनैतिक और इकोनॉमिक अथवा आर्थिक सॉल्यूशन, समाधानों से। तो गांधी जी कभी भी बड़े राजनैतिक और या फिर अथवा इकोनॉमिक आर्थिक सॉल्यूशन, समाधानों से संतुष्ट नहीं होते थे। क्लियर है? इतना स्लो पढ़ा रहा हूं ताकि एक एक वर्ड खुद देख लो, समझ लो, हर एक चीज़ क्लियर हो जाए। इतना स्लो चल रहा हूं कि गांधी जी कभी भी बड़े राजनीतिक और या फिर अथवा आर्थिक समाधानों से संतुष्ट नहीं होते थे। ही सॉ, उन्होंने देखा, द कल्चरल, सांस्कृतिक एंड सोशल और सामाजिक बैकवर्डनेस, पिछड़ापन। उन्होंने सांस्कृतिक और सामाजिक पिछड़ापन देखा। इन द चंपारण विलेज, चंपारण गांव में। तो चंपारण के गांव में उन्होंने सांस्कृतिक और सामाजिक पिछड़ापन देखा। एंड वांटेड, और वो चाहते थे, टू do, करना, समथिंग, कुछ, अबाउट it, इस बारे में, इमीडिएटली, शीघ्र ही, और शीघ्र ही इस बारे में वो कुछ करना चाहते थे। क्लियर है कि उन्होंने चंपारण के गांवों में या फिर चंपारण के गांव में सांस्कृतिक और सामाजिक पिछड़ापन देखा और इस बारे में कहा गया, अबाउट it, इस बारे में वो शीघ्र ही कुछ करना चाहते थे। डू मतलब करना, वांट मतलब चाहना, तो समथिंग मतलब कुछ, डू करना चाहते थे। ही अपील्ड, उन्होंने अपील की, उन्होंने अपील की फ्रॉम टीचर्स, अध्यापकों से। तो उन्होंने अध्यापकों से अपील की। महादेव देसाई, महादेव देसाई एंड और नरहरि पारीख, और नरहरि पारीख टू यंग मैन, दो नवयुवक, हु हैड जस्ट, जिन्होंने अभी अभी ज्वाइंड, जो ज्वाइन हुए थे, जो अभी अभी ज्वाइन हुए थे या फिर जुड़े थे गांधी जी से एज डिसिपल, शिष्य के रूप में, यानी ज्वाइंड गांधी एज डिसिपल, यानी जो गांधी जी के अभी अभी शिष्य बने थे। तो महादेव देसाई और नरहरि पारीख दो नवयुवक या फिर न, आप ऐसे बोल सकते हैं कि नवयुवक जो अभी अभी गांधी जी के शिष्य बने थे। क्लियर है कि महादेव देसाई और नरहरि पारीख दो नवयुवक जो अभी अभी गांधी जी के शिष्य बने थे, एंड their wives, और उनकी पत्नियों ने वॉलंटियर, समर्पित किया फॉर the work, इस काम के लिए। तो इस काम के लिए स्वयं को समर्पित किया या फिर प्रस्तुत किया। ठीक है, तो महादेव देसाई और नरहरि पारीख दो नवयुवक जो अभी-अभी गांधी जी के शिष्य बने थे और उनकी पत्नियों ने इस काम के लिए स्वयं को प्रस्तुत किया। सेवरल मोर, बहुत से अन्य लोग केम आए, बहुत से अन्य लोग भी आए फ्रॉम बॉम्बे, बॉम्बे से, पूना, पूना से, एंड अदर और दूसरे डिस्टेंस दूरवर्ती पार्ट ऑफ लैंड भागों से, और दूरवर्ती भागों से। तो बॉम्बे, पूना और अन्य दूरवर्ती भागों से बहुत से अन्य लोग भी आए। क्लियर है ना? बहुत ज़्यादा बड़ी बात तो है नहीं यहाँ पे कि बॉम्बे, पूना और अन्य दूरवर्ती भागों से, पार्ट ऑफ लैंड यानी भागों से, अन्य या फिर बहुत से अन्य लोग भी आए। Devdas, Gandhi youngest son, Gandhi ji का सबसे छोटा बेटा देवदास भी अराइव्ड आ गया फ्रॉम the आश्रम, आश्रम से। तो गांधी जी का सबसे छोटा बेटा देवदास भी आश्रम से आ गया। एंड सो, और इसके साथ ही did Mrs Gandhi, Shrimati Gandhi भी आ गई। श्रीमती गांधी यानी गांधी जी की पत्नी, या फिर आप ऐसे बोल सकते हो कि उसके साथ गांधी जी की पत्नी भी आ गई। ठीक है, तो गांधी जी का सबसे छोटा बेटा देवदास आश्रम से आ गया और श्रीमती गांधी भी आ गई। Primary schools were opened in six villages, छः गांवों में, सिक्स विलेजेस छः, छः गांवों में primary schools, primary school were opened खोले गए। छः गांवों में प्राइमरी स्कूल खोले गए। कस्तूरबाई, हम सबको पता है कि गांधी जी की पत्नी का नाम कस्तूरबा था, तो यहाँ पे कस्तूरबा, ठीक है, तो कस्तूरबाई यानी कि कस्तूरबा टॉट सिखाती थी द आश्रम रूल्स, आश्रम के नियम। तो कस्तूरबा आश्रम के नियम सिखाती थी। तो Kasturba taught the ashram rules यानी Kasturbai taught the ashram rules यानी कस्तूरबा आश्रम के नियम सिखाती थी। On personal cleanliness, personal cleanliness यानी व्यक्तित्व स्वच्छता, यानी यहाँ पे देखिए व्यक्तित्व स्वच्छता एंड और कम्युनिटी सैनिटेशन, सैनिटेशन मतलब भी स्वच्छता, कम्युनिटी मतलब सामुदायिक। अब ध्यान से समझिए, ये जो पर्सनल है इसकी कई हिंदी होती है, जैसे कि व्यक्तिगत या फिर अपनी स्वयं की या फिर निजी, जो भी आपको बोलना हो, जैसे खुद की क्लीनिनेस यानी स्वच्छता, तो खुद की स्वच्छता के बारे में या फिर व्यक्तिगत स्वच्छता के बारे में या फिर अपनी स्वच्छता के बारे में या फिर निजी स्वच्छता के बारे में, जो बोलना हो बोल सकते हैं। यहाँ पे वैयक्तिक ये भी है, ये भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो Kasturbai taught the ashram rules, Kasturba आश्रम के नियम सिखाती थी। पर्सनल क्लीनिनेस यानी व्यक्तिगत या फिर निजी स्वच्छता एंड और कम्युनिटी सैनिटेशन और सामुदायिक स्वच्छता, ऑन मतलब पर। तो कस्तूरबाई निजी स्वच्छता और सामुदायिक स्वच्छता पर आश्रम के नियम सिखाती थी। अब क्लियर है, आगे चलते हैं। Health conditions were miserable. Health conditions यानी स्वास्थ्य हालत, वर माइजरेबल दयनीय थे। तो स्वास्थ्य के हालत दयनीय थे। Gandhi got doctor, Gandhi ji ने गॉट डॉक्टर एक डॉक्टर ढूंढ लिया था, या फिर गांधी जी ने एक डॉक्टर तैयार कर लिया था टू वॉलंटियर his services. तो स्वेच्छा से सेवा करना यानी अपनी मर्जी से सेवा करना, कहने का मतलब वो फीस नहीं लेता था, फ्री में सेवा करता था। तो गांधी जी ने एक डॉक्टर तैयार कर लिया था जो स्वेच्छा से सेवा करता था फॉर सिक्स मंथ, छः महीनों तक। तो आप इसको ऐसे पढ़ेंगे कि गांधी जी ने स्वेच्छा से सेवा करने के लिए या फिर छः महीनों तक स्वेच्छा से सेवा करने के लिए एक डॉक्टर तैयार कर लिया था। Three medicines were available. Three medicines, तीन तरह की दवाएं वर अवेलेबल उपलब्ध थी। तो तीन तरह की दवाइयाँ उपलब्ध थी, कस्टर ऑयल यानी अरंडी का तेल, क्वाइनिन यानी कुनैन, and sulphur ointment, sulphur ointment यानी गंधक का मलहम। तो हेल्थ कंडीशन वर माइजरेबल, स्वास्थ्य के हालत दयनीय थे। गांधी जी ने सिक्स मंथ, छः महीनों तक स्वेच्छा से सेवा करने के लिए एक डॉक्टर तैयार कर दिया था। तीन तरह की दवाइयाँ उपलब्ध थी, कस्टर ऑयल, अरंडी का तेल, कुनैन और गंधक का मलहम। एनीबडी, अगर कोई भी, हु जो सोड दिखाता अ कॉस्टेड टंग, कॉस्टेड टंग यानी जीभ पर, जी, टंग मतलब होता है जीभ, कॉस्ट कोटेड यानी यहाँ पे कोटेड का मतलब है कि जीभ के ऊपर मैल जम जाना। तो कहने का मतलब यहाँ पे कह रहे हैं कि अगर कोई भी व्यक्ति अपनी जीभ पर जमा हुआ मैल दिखाता था, तो अब इसको ऐसे तो पढ़ नहीं सकते, तो हम इसको पढ़े ऐसे पढ़ेंगे कि अगर किसी भी व्यक्ति के जीभ पर मैल जम जाता था तो वाज गिवन, तो उसे दिया जाता था a dose of castor oil, तो उसे अरंडी का तेल दिया जाता था। कस्टर ऑयल यानी अरंडी का तेल। तो अगर किसी भी व्यक्ति के जीभ पर मैल जम जाता था तो उसे अरंडी का तेल दिया जाता था। एनीबडी, और अगर किसी भी व्यक्ति को विथ मलेरिया फीवर, मलेरिया बुखार हो जाता था, यानी मलेरिया बुखार वाले मरीजों को रिसीव्ड क्वाइनिन, कुनैन प्लस और कस्टर ऑयल, अरंडी का तेल दिया जाता था, प्लस मतलब और, तो कुनैन के साथ साथ अरंडी का तेल भी दिया जाता था। तो इसको ऐसे भी पढ़ सकते हैं कि अगर किसी व्यक्ति को मलेरिया बुखार हो जाता था तो उसे कुनैन और या फिर कुनैन के साथ अरंडी का तेल दिया जाता था। एनीबडी, और किसी भी व्यक्ति को with skin in eruptions, skin eruption यानी फोड़ा फुंसी। और अगर किसी भी व्यक्ति को फोड़ा फुंसी की शिकायत हो जाती थी तो रिसीव्ड ऑइंटमेंट, तो उसे ऑइंटमेंट यानी गंधक का मलहम प्लस और कस्टर ऑयल अरंडी का तेल दिया जाता था, या फिर गंधक के मलहम के साथ अरंडी का तेल दिया जाता था। क्लियर है? गांधी नोटिस्ड, गांधी जी ने देखा, द फिल्टी स्टेट, गंदी हालत, ऑफ वुमेन्स क्लॉथ, महिलाओं के कपड़ों की। तो गांधी जी ने महिलाओं के कपड़ों की गंदी हालत देखी। ही आस्क्ड, उन्होंने कहा कस्तूरबाई, कस्तूरबा से, उन्होंने कस्तूरबा से कहा टू टॉक की वो बात करें, टू देम उन महिलाओं से, ठीक है, यानी उन औरतों से जिनके गंदे कपड़े थे। तो उन्होंने कस्तूरबा से कहा कि वो उनसे अबाउट it, इस बारे में बात करें। तो गांधी जी ने महिलाओं के कपड़ों की गंदी हालत देखी, उन्होंने कस्तूरबा से कहा कि वो उनसे इस बारे में बात करें। वन वुमेन, एक महिला, टुक ले गई कस्तूरबाई कस्तूरबा को, एक महिला कस्तूरबा को ले गई इनटू हर हट, अपनी झोपड़ी में। एक महिला कस्तूरबा को अपनी झोपड़ी में ले गई एंड सैड, और बोली या फिर और कहा, लुक देखो, देयर इज़ नो बॉक्स, कोई संदूक नहीं है, और कबर्ड और आलमारी नहीं है, अर्थात ना तो कोई संदूक है और ना ही कोई आलमारी है, हियर यहाँ पर, फॉर क्लॉथ्स कपड़ों के लिए। तो कपड़ों के लिए यहाँ ना तो कोई संदूक है और ना ही कोई आलमारी है। द साड़ी, और ये जो साड़ी I am wearing मैंने पहन रखी है, और मैंने ये जो साड़ी पहन रखी है is the only one I have, only one ये केवल एकमात्र ही I have मेरे पास है, मेरे पास केवल यही एकमात्र साड़ी है या फिर यही एकमात्र साड़ी मेरे पास है। During his long stay in Champaran, Champaran में लॉन्ग स्टे लंबे समय तक, स्टे रहने की वजह से या एक लंबे ठहराव की वजह से, और ड्यूरिंग मतलब होता है दौरान, तो चंपारण में अपने लंबे ठहराव के दौरान Gandhi kept a long distance watch, Gandhi Gandhi ji kept रखते थे अ लॉन्ग डिस्टेंस दूर से ही, वॉच दृष्टि, गांधी जी दूर से ही दृष्टि रखते थे ऑन the आश्रम, आश्रम पर, अर्थात आश्रम तो जा नहीं सकते थे क्योंकि वो चंपारण में रहते थे, तो वो चंपारण से ही आश्रम पर ध्यान दिया करते थे। अब कैसे ध्यान देते थे वो आगे लिखा है।
तो ड्यूरिंग मतलब होता है दौरान ही, दौरान his long stay, long stay मतलब होता है लंबा ठहराव या फिर लंबे समय तक रुकना। इन चंपारण, चंपारण में, तो चंपारण में लंबे समय तक रुकने के दौरान या फिर चंपारण में लंबे ठहराव के दौरान गांधी जी आश्रम पर दूर से ही, लॉन्ग डिस्टेंस, दूर से ही दृष्टि बनाए रखते थे या नज़र गड़ाए रखते थे। ठीक है, या फिर आप ऐसे बोल सकते हो आसान शब्दों में जो हम सब बोलते हैं कि गांधी जी आश्रम पर दूर से ही नज़र रखते थे। ही सेंट, वो भेजा करते थे रेगुलर, नियमित रूप से इंस्ट्रक्शंस, निर्देश। वो नियमित रूप से, रेगुलर नियमित रूप से निर्देश भेजा करते थे बाय मेल, मेल के द्वारा, डाक के द्वारा। तो डाक के द्वारा वो नियमित रूप से निर्देश भेजा करते थे एंड आस्क्ड, और मांगा करते थे फॉर फाइनेंशियल अकाउंट्स। फाइनेंशियल मतलब होता है धन, पैसा, पैसों का अकाउंट यानी पैसों का अकाउंट यानी पैसों का लेखा जोखा आस्क्ड मांगा करते थे। तो वो नियमित रूप से पोस्ट यानी मेल, मेल मतलब यहाँ पे सीधा सीधा डाक, तो डाक के साथ द्वारा नियमित रूप से निर्देश भेजा करते थे और धन का या फिर पैसों का लेखा जोखा मांगा करते थे। वंस, एक बार तो ही रॉट, उन्होंने लिखा था टू the residents, आश्रम में रहने वाले, रेजिडेंट्स मतलब आश्रम में रहने वाले लोग। तो एक बार तो उन्होंने आश्रम में रहने वाले लोगों के लिए लिखा था दैट कि it was time, कि समय आ गया है, it was time कि समय आ गया है टू फिल की भर दिए जाएं, इन द ओल्ड पुराने लैट्रिन ट्रेंचेस, पुराने लैट्रिन के ट्रेंचेस, ट्रेंच मतलब गड्ढे, ठीक है, तो पुराने शौचालय के गड्ढों को फिल कर दिया जाए, भर दिया जाए, एंड डिग न्यू वंस, और नए गड्ढे डिग कर दिए जाएं, डिग मतलब खोदना, और नए गड्ढे खोदे जाएं। एक बार तो आश्रम में रहने वाले लोगों को उन्होंने लिखा था कि समय आ गया है कि पुराने शौचालय के गड्ढों को भर दिया जाए और नए गड्ढे खोदे जाएं, अदरवाइज नहीं तो या फिर अन्यथा द ओल्ड वंस पुराने गड्ढों से वुड बिगिन आने लगेगी टू स्मेल गंध, बैड दुर्गंध, दुर बैड बैड स्मेल मतलब एक तरह से दुर्गंध या फिर बदबू, नहीं तो पुराने गड्ढों से बदबू आनी शुरू हो जाएगी। The Champaran episode was a turning point in Gandhi's life. The Champaran episode यानी चंपारण की घटना was a turning point. Turning point मतलब होता है मोड़, तो एक महत्वपूर्ण मोड़ थी इन गांधी's लाइफ, गांधी जी के जीवन में। तो चंपारण की घटना गांधी जी के जीवन में एक महत्वपूर्ण मोड़ थी। What I did, जो कुछ भी मैंने किया है, ही एक्सप्लेन्ड।
वो बताते हैं या फिर वो स्पष्ट करते हैं या फिर उन्होंने स्पष्ट किया कि जो कुछ भी मैंने किया है वाज अ वेरी, वो एक बहुत ही ऑर्डिनरी साधारण थिंग बात है। तो बात या फिर काम दोनों तरह से कह सकते हैं। तो इसको फिर से समझिए कि चंपारण की घटना गांधी जी के जीवन में एक महत्वपूर्ण मोड़ थी। ही एक्सप्लेन्ड, वो स्पष्ट करते हैं या फिर उन्होंने स्पष्ट करते हुए कहा कि what I did, मैंने जो किया है, was a very ordinary thing, वो बहुत ही साधारण काम है। तो मैंने बहुत साधारण काम किया है, ठीक है, वाज लगाए तो यानी मैंने बहुत साधारण काम किया था, ठीक है, क्लियर है ना कि what I did was a very ordinary thing, ये पूरा जोड़ के हमको पढ़ना पड़ेगा। तो ही एक्सप्लेन्ड को हमें पहले पढ़ना पड़ेगा। तो उन्होंने स्पष्ट करते हुए कहा कि what I did was a very ordinary thing, यानी ये पूरा what I did से लेकर was a very ordinary thing, इस पूरे का मतलब हो जाएगा कि मैंने बहुत साधारण काम किया है। वाज लगा है तो हो जाएगा मैंने बहुत साधारण काम किया था। I declared, मैंने केवल घोषणा की, केवल नहीं लिखा तो यहाँ पे I declare लिखा है, तो मैंने घोषणा की दैट की the British की अंग्रेज could not order, आदेश नहीं दे सकते मी मुझे। तो मैंने घोषणा की कि अंग्रेज मुझे आदेश नहीं दे सकते अबाउट इन my own, मेरे खुद के या फिर मेरे अपने कंट्री देश में। मैंने घोषणा की कि अंग्रेज मेरे अपने देश में मुझे आदेश नहीं दे सकते। एक बार फिर से रिवीजन करेंगे क्योंकि यहाँ पे बच्चों को बहुत डाउट होता है। तो the Champaran episode was a turning point in Gandhi's life, इसका मतलब हो जाएगा कि चंपारण की घटना गांधी जी के जीवन में एक महत्वपूर्ण मोड़ थी। ही एक्सप्लेन्ड, उन्होंने स्पष्ट करते हुए कहा कि what I did was a very ordinary thing, यानी मैंने बहुत ही साधारण काम किया था। मैंने घोषणा की कि अंग्रेज मेरे अपने देश में मुझे आदेश नहीं दे सकते। बट चंपारण, लेकिन चंपारण की घटना did not begin, शुरू नहीं हुई थी। As an act, act, act मतलब होता है कार्य या फिर कृत्य, तो एक कार्य के रूप में ऑफ डिफियंस, डिफियंस यानी अवज्ञा के। लेकिन चंपारण की घटना अवज्ञा के एक कार्य के रूप में प्रारंभ नहीं हुई थी। लेकिन चंपारण की घटना अवज्ञा के एक कार्य के रूप में प्रारंभ नहीं हुई थी। It grew out, ये प्रारंभ हुई थी ऑफ एन अटेम्प्ट, एक प्रयास के द्वारा, to alleviate the distress, alleviate the distress यानी कष्टों को दूर करना। तो कष्टों को दूर करने के लिए of large number, large number यानी बड़ी संख्या में, ऑफ पुअर पीजेंट्स, गरीब या फिर निर्धन पीजेंट्स मतलब किसान। तो यहाँ बड़ी संख्या में, यहाँ बड़ी संख्या में गरीब किसानों के कष्टों को दूर करने के प्रयास के द्वारा, एन लगाए तो एक प्रयास के द्वारा प्रारंभ हुई थी। क्लियर है कि यहाँ बड़ी संख्या में गरीब किसानों के कष्टों को दूर करने के एक प्रयास के द्वारा प्रारंभ हुई थी। This was the typical Gandhi's pattern. This was यहाँ था टिपिकल गांधी पैटर्न यानी गांधी जी का विशिष्ट तरीका। टिपिकल यानी विशिष्ट, गांधी पैटर्न यानी गांधी जी का तरीका। तो यहाँ गांधी जी का विशिष्ट तरीका था। His politics, उनकी पॉलिटिक्स यानी उनकी राजनैतिक विचारधारा, वर इंटरवाइंड जुड़ी हुई थी with the practical problems. Practical problems मतलब यहाँ पे है कि व्यवहारिक समस्या, डे टू डे यानी रोजमर्रा, ऑफ the millions यानी लाखों लोगों की। कैसे पढ़ेंगे इसको कि उनका या फिर उनकी पॉलिटिक्स, उनकी राजनैतिक विचारधाराएँ मिलियंस लाखों लोगों के डे टू डे रोजमर्रा के प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स व्यवहारिक समस्याओं से इंटरवाइंड जुड़ी हुई थी या फिर गुथी हुई थी। कहने का मतलब है कि वो मिलियंस लाखों लोगों के बारे में सोचकर राजनीति करते थे। आसान शब्दों में कि उनकी राजनैतिक विचारधाराएँ लाखों लोगों के रोजमर्रा के व्यवहारिक समस्याओं से जुड़ी हुई थी। इंटरवाइंड मतलब जुड़ना या फिर गुथा हुआ होना, जुड़ा हुआ होना या फिर गुथा हुआ होना। तो आप दोनों बोल सकते हो, आप चाहे बोल दो कि जुड़ी हुई थी या फिर गुथी हुई थी। अब गुथी हुई बोलना है तो ऐसे भी पढ़ सकते हैं कि उनकी राजनैतिक विचारधाराएँ लाखों लोगों के रोज रोजमर्रा के प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स व्यवहारिक समस्याओं में इंटरवाइंड गुथी हुई थी। His was, तो his was लिखा था तो यहाँ लिख दिया कि his was not a loyalty, तो उनमें लॉयल्टी नहीं थी, उनमें वफादारी नहीं थी टू एब्स्ट्रैक्शंस।
एब्स्ट्रैक्शंस यानी काल्पनिक चीज़ें, तो काल्पनिक चीज़ों के प्रति उनमें वफादारी नहीं थी। कहने का तात्पर्य है कि his was not a loyalty to abstractions, कि उनमें काल्पनिक चीज़ों के प्रति वफादारी नहीं थी। It was, उनकी वफादारी वाज थी अ लॉयल्टी, यानी it was a loyalty, उनकी वफादारी थी टू लिविंग, जीते जागते ह्यूमन बीइंग्स, मानवों के प्रति। तो एब्स्ट्रैक्शंस यानी काल्पनिक चीज़ों के प्रति उनको, उनकी वफादारी नहीं थी। सीधे सीधे यहाँ पे ऐसे पढ़ सकते हैं कि his was not a loyalty to abstractions, यानी काल्पनिक चीज़ों के प्रति उनकी वफादारी नहीं थी, बल्कि उनकी वफादारी जीते जागते मनुष्यों के प्रति थी। इन एवरीथिंग, जो कुछ भी गांधी डिड, गांधी जी करते थे, अर्थात इसके अलावा गांधी जी जो कुछ भी करते थे, मोर ओवर यानी इसके अलावा, तो इसके अलावा गांधी जी जो कुछ भी किया करते थे, ही ट्राइड, तो वो प्रयास करते थे, टू मोल्ड, मोल्ड मतलब ढालना, वो ढालने का प्रयास करते थे, अ न्यू एक नया, फ्री स्वतंत्र इंडियन भारतीय, वो एक नया स्वतंत्र भारतीय ढालने का प्रयास करते थे। ठीक है, तो इसके अलावा मोर ओवर, इसके अलावा गांधी जी जो कुछ भी करते थे वो उसमें एक नए, सॉरी, ही ट्राइड, वो प्रयास करते थे टू माउल्ड, ढालने का, अ न्यू एक नया, फ्री स्वतंत्र इंडियन भारतीय। छोटा कर लेता हूँ क्योंकि समझाने में मुझे भी प्रॉब्लम हो रही है। चलिए यहाँ तक समझते हैं पहले कि in everything Gandhi did moreover, तो इसके अलावा इन एवरीथिंग गांधी डिड, तो गांधी जी जो कुछ भी किया करते थे वो उसमें एक नया स्वतंत्र भारतीय ढालने का प्रयास करते थे, हु जो could stand खड़ा हो सके, ऑन his own अपने खुद के फीट पैरों पर, जो अपने खुद के पैरों पर खड़ा हो सके, एंड दस और इस प्रकार मेक इंडिया फ्री भारत को स्वतंत्र करा सके। तो इसके अलावा गांधी जी जो कुछ भी करते थे वो उसमें एक नया स्वतंत्र भारतीय ढालने का प्रयास करते थे जो अपने पैरों पर खड़ा हो सके या फिर अपने स्वयं के पैरों पर खड़ा हो सके और इस प्रकार भारत को स्वतंत्र करा सके। Early in the Champaran action, early मतलब शुरू में, इन द चंपारण एक्शन यानी चंपारण एक्शन मतलब घटना, तो चंपारण घटना के शुरू में ही चंपारण घटना के प्रारंभ में ही या फिर चंपारण घटना की शुरुआत में ही Charles Frere Andrews, Charles Frere Andrews the English pacifist, जो अंग्रेज पेसिफिस्ट थे, अंग्रेज शांति दूत थे। तो जो एक अंग्रेज शांति दूत थे उनका नाम क्या था? चार्ल्स फ्रीर एंड्रयूज। तो चार्ल्स फ्रीर एंड्रयूज जो एक अंग्रेज शांति दूत थे, who had become जो बन गए, अ डिवोटी फॉलोअर एक अनुयायी ऑफ महात्मा, महात्मा गांधी के, जो महात्मा गांधी के एक अनुयायी बन चुके थे। ठीक है, तो early in the Champaran action, Champaran घटना के प्रारंभ में ही चार्ल्स फ्रीर एंड्रयूज जो एक अंग्रेज शांतु, शांति दूत थे, वो गांधी जी के अनुयायी बन चुके थे। केम, वो आए टू बिड गांधी जी, गांधी जी से फेयरवेल अलविदा कहने के लिए। वो गांधी जी से अलविदा कहने के लिए आए या फिर गांधी जी से विदाई लेने के लिए आए। बिफोर यानी पहले, गोइंग जाने से, जाने से पहले, on a tour of duty, tour of duty, duty मतलब सेवा, तो अपनी सरकारी सेवा पर, टूर ऑफ ड्यूटी यानी अपनी सरकारी सेवा पर जाने से पहले, to the Fiji islands, Fiji टापू पर। तो पहले इतना समझिए कि चंपारण घटना के प्रारंभ में ही चार्ल्स फ्रीर एंड्रयूज जो एक अंग्रेज शांतिदूत थे, वो गांधी जी के या महात्मा के अनुयायी बन चुके थे और वो गांधी जी से विदाई लेने के लिए आए या फिर गांधी जी से अलविदा कहने के लिए आए बिफोर जाने से पहले, फिजी आइलैंड पर अपनी सरकारी सेवा पर जाने से पहले। ठीक है, तो वो फिजी आइलैंड यानी फिजी टापू पर अपनी सरकारी सेवा पर जाने से पहले गांधी जी से अलविदा या फिर विदाई देने के लिए आए। ठीक है, विदाई देने के लिए यानी विदाई लेने के लिए आए। क्लियर है? नहीं स्पष्ट हुआ? एकदम आसान तो है यहाँ पे कि early in the Champaran action, Champaran घटना के अर्ली शुरुआत में ही चार्ल्स फ्रीर एंड्रयूज, ये एक व्यक्ति का नाम है, तो चार्ल्स फ्रीर एंड्रयूज जो एक अंग्रेज शांतिदूत थे वो महात्मा के अनुयायी बन चुके थे। यहाँ तक हो गया।
छोटा कर लिया। के मतलब आना, to bid Gandhi farewell, Gandhi ji से विदाई लेने के लिए आए या फिर गांधी जी को अलविदा कहने के लिए आए। बिफोर गोइंग जाने से पहले, on a tour of duty अपनी सरकारी सेवा पर, टू फीजी आइलैंड यानी फीजी टापू पर। तो फीजी टापू पर अपनी सरकारी सेवा पर जाने से पहले वो गांधी जी से विदाई लेने के लिए आए। के मतलब आना। अब आगे क्या कहते हैं वो समझिए। गांधी's लॉयर फ्रेंड, गांधी जी के लॉयर वकील फ्रेंड्स मित्रों ने, गांधी जी के वकील मित्रों ने थॉट सोचा, गांधी जी के वकील मित्रों ने सोचा कि it would be a good idea, ये एक अच्छा विचार होगा फॉर एंड्रयूज कि एंड्रयूज टू स्टे ठहर जाएं इन चंपारण, चंपारण में, कि एंड्रयूज चंपारण में ठहर जाएं एंड हेल्प देम और उनकी सहायता करें। किसकी सहायता करें? गांधी जी की और उनके वकील मित्रों की। ठीक है, तो गांधी जी के वकील मित्रों ने सोचा कि ये एक अच्छा विचार होगा कि एंड्रयू चंपारण में ही रुक जाएं और उनकी सहायता करें। Andrew was willing, Andrew was willing, Andrew रुकना चाहते थे, अर्थात एंड्रयू की इच्छा भी रुकने की थी। तो एंड्रयू वाज विलिंग, एंड्रयू भी रुकना चाहते थे। इफ गांधी एग्रीड, यदि गांधी जी सहमत हो जाते, तो अगर गांधी जी सहमत हो जाते तो एंड्रयू भी रुकना चाहते थे। बट गांधी, लेकिन गांधी जी वाज वेमेंटली अपोज्ड, इसके विरुद्ध थे। लेकिन गांधी जी इसके खिलाफ थे, या फिर गांधी जी इसके विरुद्ध थे, बट लगा है तो लेकिन गांधी जी इसके विरुद्ध थे या फिर लेकिन गांधी जी इसके खिलाफ थे। He said, उन्होंने कहा, you think, आपको लगता है, दैट की it this unequal fight, unequal, equal मतलब बराबर, अनइक्वल मतलब गैर बराबर, जो बराबर का ना हो। तो आपको लगता है कि in, think that in this, कि इस गैर बराबरी की लड़ाई में, आपको लगता है कि इस गैर बराबरी की लड़ाई में इट वुड बी हेल्पफुल, ये सहायक होगा। इफ, यदि we have an English man, यदि हमारी तरफ एक अंग्रेज हो, ऑन our side हमारी तरफ, यदि कोई अंग्रेज हमारी तरफ हो जाए तो ये हमारे लिए सहायक होगा। गांधी जी क्या करें, बहुत बड़ी बात करें कि अगर कोई गांधी, ओ, कोई अंग्रेज हमारी तरफ आ जाए, अर्थात हमारे पक्ष में आ जाए, तो ये हमारे लिए सहायक होगा या फ़ायदेमंद होगा। तो आपको लगता है कि इस गैर बराबरी की लड़ाई में यदि कोई अंग्रेज हमारे पक्ष में आ जाता है तो ये हमारे लिए फ़ायदेमंद होगा।
आपको लगता है कि इस गैर बराबरी की लड़ाई में यदि कोई अंग्रेज व्यक्ति हमारे पक्ष में आ जाता है तो हमारे लिए ये सहायक होगा या फिर हमारे लिए ये फ़ायदेमंद होगा? चलिए फ़ायदेमंद ही बोलिए, या फिर आप ऐसे बोल सकते हैं कि हमारे लिए ये फ़ायदे की बात होगी। तो आपको लगता है कि इस गैर बराबरी की लड़ाई में यदि कोई अंग्रेज व्यक्ति हमारे पक्ष में आ जाता है तो ये हमारे लिए फ़ायदेमंद होगा। This shows, ये दिखाता है या फिर ये प्रदर्शित करता है the weakness, कमजोरी को, ऑफ your heart, आपके हृदय की या आपके दिल की। ये केवल आपके दिल की कमजोरी को दिखाता है या फिर ये केवल आपके हृदय की कमजोरी को दर्शाता है। तो कह रहे हैं आगे कि the cause is just, just यानी मतलब जस्टिस से है यहाँ पे, यानी न्याय से है। तो the cause यानी मुद्दा या फिर ये कारण is just यानी मुद्दा न्याय संगत है। The cause is just यानी मुद्दा न्याय संगत है या फिर ये न्याय की बात ये है, ऐसे बोल सकते हैं। तो हम सीधा सीधा यही बोलेंगे कि मुद्दा न्याय संगत है। कॉज मतलब मुद्दा, कारण, ठीक है, तो कारण न्याय संगत है या फिर मुद्दा न्याय संगत है। एंड you, और आपको, must rely upon yourself, आपको अपॉन योरसेल्फ अपने स्वयं के ऊपर ही रिले निर्भर रहना होगा। टू विन जीतने के लिए the battle इस युद्ध को, और इस युद्ध को जीतने के लिए आपको अपने ऊपर ही निर्भर रहना होगा। ठीक है, तो the cause is just यानी मुद्दा न्याय संगत है और इस युद्ध को जीतने के लिए आपको अपने स्वयं के ऊपर ही निर्भर रहना होगा, अर्थात आप किसी अंग्रेज व्यक्ति की सहायता नहीं लेंगे, सीधी बात। तो you should not seek, आपको नहीं ढूंढना चाहिए अप्रोपिक बैसाखी, तो आपको एक बैसाखी नहीं ढूंढनी चाहिए इन मिस्टर एंड्रयूज, श्रीमान एंड्रयूज के रूप में या फिर मिस्टर एंड्रयूज के रूप में। तो मिस्टर एंड्रयूज के रूप में आपको एक बैसाखी नहीं ढूंढनी चाहिए, because he happens, जो कि हैपेंस यानी जो कि संयोगवश, केवल संयोग मात्र से, जो कि संयोगवश या जो केवल संयोग मात्र से टू बी एन इंग्लिशमैन एक अंग्रेज व्यक्ति हैं। ठीक है, तो मिस्टर एंड्रयूज जो कि संयोगवश या केवल संयोग मात्र से एक अंग्रेज व्यक्ति हैं, उनके रूप में आपको बैसाखी नहीं ढूंढनी चाहिए। ठीक है, ऐसे भी पढ़ सकते हो या फिर आप पढ़ सकते हो। एक ही लाइन का दो दो बार रिवीजन करा रहा हूँ ताकि रिवीजन ना कराना पड़े, इतना स्लो पढ़ा रहा हूँ ताकि एक एक वर्ड आपके दिमाग में बैठ जाए।
ये चैप्टर ऐसा है जिसमें कुछ पुराने ज़माने के शब्द यूज किए गए हैं। टीचर का यह मानना होता है कि बच्चा ट्वेल्थ में आ गया, उसको सब आता है। ऐसा नहीं होता, बच्चा तो बच्चा होता है, उसको पढ़ना है तो उसको एकदम स्लो मोशन में ही पढ़ाना होता है, धीरे धीरे समझाना होता है हर एक बात। तो आप ये मत समझिए कि आप इतने बड़े हो गए हैं और मैं आपको इतने छोटे स्तर से समझा रहा हूँ। अगर छोटे स्तर से नहीं समझाया गया तो ये चैप्टर समझ में ही नहीं आएगा। सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पे यही है कि हमें इस चैप्टर को समझना है। पढ़ तो सब लेते हैं, पढ़ तो आप किताब से भी सकते हो। चलिए ध्यान से समझिए कि you should not seek, आपको नहीं ढूंढना चाहिए प्रॉपिक बैसाखी इन मिस्टर एंड्रयूज, श्रीमान एंड्रयूज के रूप में या फिर मिस्टर एंड्रयूज के रूप में आपको एक बैसाखी नहीं ढूंढनी चाहिए जो कि संयोगवश या केवल संयोग मात्र से एक अंग्रेज हैं। ठीक है, तो मिस्टर एंड्रयूज जो कि संयोगवश एक अंग्रेज हैं, उनके रूप में आपको एक बैसाखी नहीं ढूंढनी चाहिए। He had read, ही लगा है गांधी जी के लिए, तो he had read उन्होंने पढ़ लिया था। Our minds हमारे मन को, करेक्टली ठीक ठीक, यानी उन्होंने हमारे मन को ठीक ठीक पढ़ लिया था। इसका मतलब ये है कि उन्होंने हमारे मन की बात को ठीक तरह से जान लिया था। तो he had read, उन्होंने पढ़ लिया था, our minds हमारे मन को, करेक्टली यानी ठीक ठीक, उन्होंने ठीक ठीक हमारे मन को पढ़ लिया था, जिसका सीधा मतलब ये होता है कि उन्होंने हमारे मन की बात सही रूप से या एकदम ठीक जान ली थी। थोड़ा सा बोल्ड हो गया तो सीधे सीधे ऐसे पढ़ते हैं कि उन्होंने हमारे मन की बात ठीक ठीक जान ली थी। राजेंद्र प्रसाद कमेंटेड, राजेंद्र प्रसाद कहते हैं, राजेंद्र प्रसाद कमेंटेड यानी राजेंद्र प्रसाद कहते हैं, एंड we कि हमारे पास हैड नो रिप्लाई, कोई उत्तर नहीं था। अब हमें इस राजेंद्र प्रसाद जो नाम लिखा है इसको सबसे पहले पढ़ना होगा और हम इसको ऐसे पढ़ेंगे कि he had read our minds correctly and we have no reply. अब ये बीच का जो है ना ये सबसे पहले रखिए कि राजेंद्र प्रसाद कमेंटेड, राजेंद्र प्रसाद कहते हैं कि उन्होंने हमारे मन की बात ठीक ठीक जान ली थी और हमारे पास कोई उत्तर नहीं था। गांधी, गांधी जी ने इन this way इस तरह से टॉट अस हमें पढ़ाया अ लेसन एक पाठ in self reliance. Self reliance का मतलब होता है आत्मनिर्भर। तो आत्मनिर्भरता का पाठ इस तरह से गांधी जी ने हमें पढ़ाया। आपकी बुक में स्वावलंबन दिया है, नीचे देख सकते हैं आप, ये स्वावलंबन, ये तो यहाँ पे सेल्फ रिलायंस का मतलब स्वावलंबन भी होता है, जिसका सीधा सीधा मतलब आत्मनिर्भर, यानी स्वयं पर निर्भर रहो, किसी दूसरे पर निर्भर मत रहो। चलिए, तो राजेंद्र प्रसाद कहते हैं कि उन्होंने हमारे मन की बात ठीक ठीक जान ली थी और हमारे पास कोई उत्तर नहीं था। गांधी जी ने इस तरह से हमें आत्मनिर्भरता का या फिर स्वावलंबन का एलेशन एक पाठ पढ़ाया। ठीक है, तो आप इसको ऐसे पढ़ेंगे कि गांधी जी ने इस तरह हमें आत्मनिर्भरता का पाठ पढ़ाया। ठीक है, एक एक पॉइंट कर रहा हूँ, लेसन मतलब पाठ, टॉट मतलब पढ़ाया। तो गांधी जी ने इस तरह हमें आत्मनिर्भरता का या फिर स्वावलंबन का पाठ पढ़ाया। सेल्फ रिलायंस के लिए आप स्वावलंबन भी बोल सकते हैं और आत्मनिर्भर भी बोल सकते हैं, जो याद हो जाए वो बोल दीजिए। अब यहाँ पे तीन चीज़ें कही गई हैं, एक है सेल्फ रिलायंस, दूसरा है इंडियन इंडिपेंडेंस और तीसरा है हेल्प टू शेयर क्रॉपर्स। अब तीन चीज़ें हैं जिनकी वजह से वर ऑल बाउंड टुगेदर, हम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। पहला तो है सेल्फ रिलायंस यानी स्वावलंबन या फिर आत्मनिर्भरता। तो आत्मनिर्भरता, इंडियन इंडिपेंडेंस, इसका मतलब तो सबको पता है। इंडियन इंडिपेंडेंस का मतलब होता है भारत की स्वाधीनता, and help to share croppers, और शेयर क्रॉपर्स यानी बटाईदारों की सहायता से। वर ऑल, हम सभी बाउंड जुड़े हुए हैं, टुगेदर एक दूसरे से। वर लगा है यानी थे, ठीक है, इसको ऐसे पढ़ा जाएगा कि हम एक दूसरे से जुड़े हुए थे। ठीक है, ये पास्ट का है, वाज वर यानी थे। तो सेल्फ रिलायंस यानी स्वावलंबन भी बोल सकते हैं, आत्मनिर्भरता भी बोल सकते हैं। मैं आत्मनिर्भरता बोल रहा हूँ, आप स्वावलंबन बोल दीजिएगा, दोनों का बराबर हो जाएगा। तो सेल्फ रिलायंस यानी स्वावलंबन, इंडियन इंडिपेंडेंस भारत की स्वाधीनता और बटईदारों की सहायता से हम सभी एक दूसरे से जुड़े हुए थे। तो यहीं पे चैप्टर कंप्लीट होता है। इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और अगर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप इसी तरह से हमारे साथ तैयारी कर सकें।
इस चैप्टर को बहुत स्लोली पढ़ाया गया है ताकि आप इसको अच्छी तरह से समझ सकें, लेकिन फिर भी आप में कुछ ना कुछ डाउट रह गया होगा। तो सबसे पहला काम आपको ये करना है कि वीडियो ख़त्म होने के बाद आपको ये चैप्टर खुद से पढ़ना है एक बार, क्योंकि बोर्ड एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंट ये चांस होता है, नाइन्टी नाइन परसेंट ये चांस होता है कि कोई ना क्वेश्चन, कोई ना कोई क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछ ही लिया जाता है, क्योंकि गांधी जी भी हैं और एक बहुत बड़े आंदोलन की बात की गई है इस चैप्टर में जो भारत से ही संबंधित है। इस वजह से यहाँ से ज़्यादातर चांस होता है कि एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो इस चैप्टर को अच्छी तरह से आप पढ़ेंगे और ध्यान दीजिएगा कि किसी भी गाइड या विद्या का जितना हो सके उतना कम सहारा लीजिएगा। या तो उन प्रश्न उत्तर को याद कीजिए, उन सेंट्रल आइडिया को याद कीजिए, उन नोट्स को तैयार कीजिए जो आपके टीचर ने तैयार करवाए हैं, या फिर अगर आप टीचर के नोट्स नहीं तैयार कर पाए हैं तो हमने अपना नोट्स तैयार करवाया है जो कि नवंबर से आपको पीडीएफ के रूप में मिलना स्टार्ट हो जाएगा। मैं आपको बता दूंगा कि क्वेश्चन आंसर की सीरीज जैसे ही मैं स्टार्ट करूंगा, बोर्ड एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन आंसर की सीरीज जैसे ही मैं स्टार्ट करूंगा, वैसे ही सबको पीडीएफ मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप पीडीएफ लेकर तैयारी कर सकेंगे, ठीक है। क्योंकि बच्चे जब गाइड या विद्या से पढ़कर जाते हैं ना, तो कॉपी चेक करने वाले को ये एहसास हो जाता है कि ये बच्चा रट्टा मार कर आया है और वो आपको कम अंक देता है। और वहीं जब आप अपने टीचर की लैंग्वेज में क्वेश्चन आंसर सॉल्व करते हैं और बाकी चीज़ें हल करते हैं, तो वहाँ पे टीचर को लगता है कि बच्चे ने इसको खुद से हल किया है, तो वो आपको ज़्यादा अंक देता है। तो अभी भी टाइम है, संभल, संभल जाइए और अच्छी तरह से तैयारी कीजिए। इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ भी ज़रूर शेयर करना है, क्योंकि बहुत मेहनत लगी है, तीन पार्ट बनाने पड़ गए इस चैप्टर के लिए ताकि आपको समझ में आ जाए। तो इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा और अगर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आप इसी तरह से हमारे साथ तैयारी कर सकें और जैसे ही पीडीएफ अपलोड होना स्टार्ट हो आपको पीडीएफ भी मिल सके। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। एक नए वीडियो लेक्चर में एक नए चैप्टर के साथ मैं आपसे फिर से मिलूंगा।